हेलो फ्रेंग्स वेल्कम बेक तो मैं यूटीब चैनल इन्फानाट गांस फ्रेंग्स आज का हमारा टापिक है आइनाजेशन एनर्जी कि कितनी अमांट आफ एनर्जी हमें चाहिए रिमूफ करने के लिए एलेक्ट्रोन को फ्रॉम्दी आउटर्मोस्ट चैल से कौन से आटम की वो न्यूटर होना जाहिए गैसे होना जाहिए और आइसोलेटिड तो आइसोलेटिड मींज कि हमारा कॉंबिनेशन नहीं होगा एक ह न्यूटर्ल उसमें कोई चार्ज नहीं होना चाहिए प्लस वो गैसे होना चाहिए तो गैसे एटम ही हमें आइसोलेटिड फॉर्म में मिलेंगे तो जैसे कि हैट्रोजन गैस है यह एक तो यहां से हमने एक एलेक्ट्रोन को रिमूफ कर दिया तो यहां पर क्या आगया पॉ यहां बेस हो reports तो यहां समय करसे हमें को उउयां करते हैं तो यहां स distance from the center of the nucleus to the boundary of the surrounding cell of electron तो ये क्या होता है, center of the nucleus से जो हमारी outermost जो shell होगी, वहां तक के distance, okay, from the center of the nucleus to the outermost shell, उसको बोलते हैं हम atomic radius, तो होता क्या है, along a period from left to right, जब हम left to right move करते हैं, along a period, तब हमारा atomic number increase हो जाता है, तो atomic number increase होने की वज़ा से, इस मतलब कि हमारा positive जो हमारा nuclear charge है, nuclear charge, वो भी क्या होगा, increase होगा, मतलब कि number of protons भी हमारे क्या करेंगे, increase करेंगे, अब जैसे number of protons increase करेंगे, तो हमारा ionization energy increase करेंगी, क्या होगा, इस तरह से हमारा atom है, इस में number of protons बहुत जादा है, इस तरह से nucleus में number of protons क्या हैं, बहुत जादा है, तो number of protons जादा होने की वज़े से, यहां पर अगर कोई electron होगा, तो वो इसे बहुत strongly attract करेंगे, बहुत strongly इसको अपनी तरफ खींचेंगे, जिस वज़े से हमारा जो atomic size होगा, जो atomic radius होगी, वो कम होगी, वो ज्यादा बड़ी नहीं होगी, वो कम हो जाएगी ionization energy क्या हो गई बढ़ गए, क्योंकि अब इसने बहुत strongly held करके रखा है electron को, तो बहुत tough हो जाएगा इस एक electron को यहां से remove करना, और ionization energy हमें क्या बताती है, removal of electron, तो अब removal of electron क्या हो गया है, tough हो गया है, तो हमें जादा energy लगेगी इसको remove करने के लिए, तो इस वज़े से ionization energy, along का period क्या करती है, increase करती है, इस तरह से आप देख सकते हो, lithium berlin, इन सभी का atomic number बढ़ रहा है, तो मतलब कि nuclear charge बढ़ रहा है, number जब हम down the group जाते हैं, तब हमारा atomic size increase करता है, ऐसे कि आप देख रहे हो कि hydrogen है, hydrogen में क्या रहता है हमारा 1s1, lithium में हो जाएगा हमारा 2s1, sodium में हमारा किस तरह से हो जाता है, 3s1, okay, तो हमारा atomic size बढ़ रहा है, क्योंकि हमारी shell जो है, वो add हो रही है, इसमें, तो atomic size बढ़ रह जैसे atomic radius भी बढ़ रहा है, अब distance from the center of the nucleus to the outer more shell वो भी increase करेगा, जैसे जैसे number of cells add करेगी, तो इस वज़ा से यहाँ पर ionization energy decrease हो जाएगी, क्योंकि यहाँ से अब जो हमारे number of proton है, वो उतना ज्यादा strongly held नहीं कर पाएंगे electrons को, okay, उतना ज्यादा strongly यह इसे attract नहीं कर पाएं of electron बहुत easy रहेगा, इस वज़ह से ionization energy down the group decrease करती है, और यहाँ पर हमारे सबसे ज्यादा ionization energy होती है helium की, क्योंकि left to right जाते वक्त, hydrogen से हम कितर को जाएंगे, helium आता है हमारे पास, तो helium की सबसे ज्यादा ionization energy रहती है, जबकि cesium की सबसे कम, okay, और यहाँ पर मैंने आपको वही बताया है सेम, more is the atomic number, more is the nuclear charge and more is the ionization energy, तो जितना ज्यादा atomic number होगा, उतना ही ज्यादा nuclear charge रहेगा, उतने ही ज्यादा ionization energy रहेगी, hence ionization energy is directly proportional to the nuclear charge, यह मैंने बताया है, periodic table में, जब हम left to right मोग करते हैं, तो हमारी ionization energy directly proportional होती है nuclear charge के, जितना ज्यादा nuclear charge उतनी ही ज्यादा energy, अब हम second factor की बात करते हैं, जो कि effect करता है energy को, वो है electronic configuration, जो हमारी half filled or fully filled sub shell होती है, वो high energy required करते हैं, in comparison to other, because of more stability, क्योंकि half filled or fully filled होने की वज़ह से इनकी stability increase कर जाती है, इस वज़े से, यहां से electrons को remove करना बहुत tough हो जाता है, और इनकी जो ionization energy होती है, in comparison to other, वो बहुत बढ़ जाती है, अब जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो, कि lithium, beryllium, boron, इस तरह से हैं हमारे पास, तो यहां पे कह रहता है, हमारा, इसकी 2S1, इस तरह से हो जाएगा हमा 2S1, यहां पे 4, 2S2, boron का 5, 2S2, 2P1, यहां पे 2P2, यहां पे 2P3, यहां पे आप clearly देखोगे, अगर ध्यान से देखोगे आप, तो आपको यहां पे half field और fully field sub cell देखने को मिलेगी, तो अगर हम देखें, तो यहां पे हमारे पास क्या है, fully field sub cell है, 2S2, S sub cell में हमारे 2 electrons आते हैं, तो यहां पे fully field है, S2, और यहां पे हमारा जो nitrogen है, इसमें जो हमारा P orbital है, इसमें यह क्या है, half field है, इसमें 3 electrons है, P orbital में हमारे आते हैं, 6 electrons टोक्टर, तो इसमें कितने हैं, 3 है, मतलब कि यह half field है और यह क्या है fully filled है तो अब यहाँ पे क्या होगा इसकी जो energy होगी energy वो ज़्यादा हो जाएगी in comparison to boron वैसे boron इसके आगे है लेकिन अब यह क्या करेगा यह beryllium boron की जगा shift कर जाएगा और boron इसकी जगा आजाएगा इसकी जगा जाएगा उसे तरह से nitrogen यहाँ shift कर जाएगा और oxygen जो है वो हमारा यहाँ आजाएगा क्योंकि इसमें क्या है यह half field है यह more stable है तो इससे electron निकालना जादा टफ है in comparison to oxygen वैसे हमारा यह जो trend था वो कैसा था पहले लीथियम आएगा फिर हमारे पास beryllium boron कार्बन लेकिन ऐसा नहीं हुआ यहाँ पे boron फिर आएगा beryllium फिर carbon फिर oxygen फिर nitrogen तो इस तरह से यह trend रहेगा इसका और यहाँ पे एक और बात यहाँ पे जो हमारा atomic size वो नहीं increase करता जब हम left to right move करते हैं period में वो क्यों नहीं increase करता आप अगर ध्यान से इनक atomic number देखें यहां पर क्या हो रहा है number of electrons add हो रहे हैं तो इस वज़े से यहां पर atomic number नहीं करता है जब कि आप यहां पर clearly देख पा रहे हो यहां पर हमारी पहले वान सब सबसेल थी फिर सेकेंड यहां पर कौन सी आगी थर्ड आगे तो यहां पर अटॉमिक साइज बढ़ रहा है और यहां पर सबसेल के उपर भी डिपेंड करता है यह आइनजेशन एनरजी वह क्यों क्यों कि हमारा जो सबसेल है इसकी सबसे ज्यादा ज्यादा इनरजी होगी 10P 10 इसके अंदर उसको वह strongly held करके रखेगा positive charge अंदर बहुत strongly held है तो यह क्या करेंगे बहुत compact structure है positive charge जो है वह इसके अंदर बहुत अच्छे से पैक है तो वह क्या करेंगे बहुत strongly attract करेंगे electrons को अपने तरफ इस वजह से इसकी आइनाजेशन एनरजी बहुत ज्यादा रहेग dispersed structure है इसका dispersed है यह P orbital तो इस वजह से यहां पर क्या हो जाएगा अब जो हमारा nucleus होगा वह उतने strongly attract नहीं कर पाएगा electron को क्योंकि इनका shape बहुत बढ़ी है तो अब electrons दूर दूर चले गए हैं और यहां पर compact होने के वजह से थोड़ा करीब थे तो वह बहुत strongly held कर रहा था compact structure अब और दी और एफ का तो और भी जादा बहुत ही कम ionization energy होती है in comparison to s, s की बहुत जादा हो रहती है और drf की बहुत कम रहती है क्योंकि drf के बहुत ही dispersed structure है f orbital का हमारा बहुत जादा diffused structure होता है और electrons जो है वह electron density भी कम रहती है अब यहां पर यह compact structure है जैसे कि यह है हमारा compact structure structure okay तो यहां पर electron इस तरह से हैं तो electrons की density यहां पर जादा है अगर यह बहुत बढ़ा होगा हमारा structure okay तो electron इस तरह से dispersed होंगे तो उतना जादा यह क्या नहीं कर पाएंगे हमारा जो अंदर proton है वह उतना जल्दी उतना जादा इनको attract नहीं कर पाएंगे क्योंकि यह भी क्या कम है क्योंकि बहुत बढ़ा structure है और उतने अपनोस है नहीं और यहां पर diffuse structure होने की वजह से attraction भी बहुत कम है इस वजह से हमारे सबसे ज़्यादा ionization energy रहती है in comparison to F तो अब हम देखेंगे first second and third ionization energy तो हम देखेंगे कि कौन से वाले ionization energy सबसे ज़्यादा रहेगी तो यहां पर मैंने आपको एक example लिया है इसके लिए sodium magnesium और silicon का जब हम इसकी first ionization energy करते हैं जैसे कि अब हम sodium को देखेंगे तो sodium का atomic number का रहता है 11 रहता है तो यह है इसकी तो यह है इसकी electronic configuration तो हम में क्या करना है आउट्रमोस चैल से एक electron को remove करना है तो आउट्रमोस चैल क्या है इसकी 3S1 है तो हमने first electron को remove कर दिया होगे minus electron one electron को remove करके हमारे पास क्या आगया N positive बन क्या तो N positive बन क्या यह तो इसकी जो ionization energy है यह कौन सी हुई first ionization energy है इसकी sodium की और यहां पे उसे तरह से magnesium के लिए हम करेंगे तो magnesium में क्या हो जाएगा one electron को remove करने के बाद हमारे पास क्या बन जाएगा यहां पे mg positive बन जाएगा तो यह होगे इसकी first ionization energy उसी तरह से silicon की भी हो जाएगी first ionization energy यहां पे 3P2 में से एक electron चला जाएगा तो अब यहां पे जो order रहेगा किसकी सबसे जादा ionization energy रहेगी silicon की रहेगी वो हम करेंगे जिस तरह से हमारा rule है कि left to right period में ionization energy increase करती है तो sodium का atomic number 11 फिर magnesium का 12 और silicon का क्या होता है 14 तो silicon में number of protons क्या रहेंगे जादा रहेंगे high nuclear charge रहेगा तो इस वज़ा से सबसे कम sodium की तो first ionization energy जो है first ionization energy का pattern क्या रहेगा sodium सबसे कम फिर magnesium फिर silicon की सबसे ज़्यादा ionization energy रहेगी कौन सी वाली first अब हम इसकी second ionization energy के बारे में देखेंगे second ionization energy second ionization energy में क्या हो जाएगा अब हमारे पास यह जो sodium है इसमें से एक और electron चला जाएगा ओक enorm जाएगा तो इएक और electron अब इसमें से कहां से जाएगा यह वाला तो चला गए है यह वाला चला गए हैं तो यहाँ पर अब क्या है वैलेंस सेल का जला गया है अब यह कौन सा है यह इसके अंदर से कोर आफ ती एटम से हम एक इलेक्ट्रोन को रिमूव कर रहे हैं तो यह ज्यादा टफ रहेगा जबकि मैगनेशियम और सिलिकॉन दोनों में क्या है वैलेंस सेल इलेक्ट्रोन है यहां पे 3P1 है और यहां पे यहां पे 3P1 है और पोजिटिव अब फिर हमारा क्या है मेगनेशियम Mg 2-Positive फिर हमारा सिलीकॉन 2-Positive तो यहां पर अब इनकी electronic configuration क्या हो जाएगी इसकी हो जाएगी 1s2-2s2-2p5 क्योंकि एक electron यहां से चला गया यहां पर हो जाएगी 1s2-2s2-2p6 यहां पर 1s2, 2s2, 2p6 and 3s2 ओके तो इस तरह से यह क्या बन गया यह इस तरह से हो गया तो सेटेंड डाइनाजेशन एनरजी का पैटर्न क्या रहेगा अब यहां पर हमारे पास क्योंकि यहां पर मेगनेशन के पास क्या है एक एलेक्ट्रॉन है वैलन सेल में तो यहां से रिम अभी क्या है आउटामोस्ट सेल में हमारा क्या है 3s सबसेल में अभी दो एलेक्ट्रॉन है 3p में से गया है एक तो सबसे ज़्यादा जो आइनाजेशन एनरजी लगेगी वह सोडियम के लिए और सबसे कम लगेगी मेगनेशियम के लिए तो हमारे इस तरह से ओडर आ जाए जाए गी और अगर हम थार्ड आइनरजीशन ऐनरजीशन की बात करें थारड आइनरजीशन अनरजीशन को हमारे पास क्या हो जाएगा ऩ। एंग सी बंप अ कर शायाए यहां पे ध्यां से देख्गना है यहां पे आप देख रहे हो कि यहां पे core of the atom से हमने एक electron को remove कर दिया sodium के जब यह क्या था fully filled था तो इस वज़े से इसकी सबसे highest second ionization energy थी लेकिन अब सबसे highest second ionization energy किसकी हो जाएगी magnesium की क्योंकि यहां पे अब हम fully filled है और उपर से इसके core में से हम एक electron को remove कर रहे हैं कि silicon में अभी भी outermost cell में two electrons हैं तो हमने क्या करना है एक ही electron को remove करना है और यहां से भी एक electron को यहां से भी एक electron को तो सबसे ज़्यादा जो energy लगेगी वो इसके लिए लगेगी फिर sodium फिर silicon के लिए सबसे कम energy लगेगी क्योंकि इसकी balance cell में अभी भी electron है तो हम इसका pattern किस तरह से लिखेंगे silicon सबसे कम फिर हमारे पास आजाएगा sodium फिर आजाएगा हमारे पास magnesium, magnesium की सबसे ज़्यादा आइनाजेशन energy होगी कौन से वाली थर्ड आइनाजेशन energy तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो कि किसकी आइनाजेशन energy कम और ज़्यादा रहेगी और हमेशे आपको याद रखना है कि आइनाजेशन energy का जो pattern रहता है आइनाजेशन energy 3 is always greater than, आइनाजेशन energy 2 than, आइनाजेशन energy 1 ओके तो ये pattern आपको याद रखना है ये हमेशा सेम ही रहेगा तो आइनाजेशन energy जो हमारी थर्ड रहती है वो सबसे ज़्यादा रहती है हमेशा यहाँ पर मैंने आपको दो question दिये हैं solve करने के लिए आपको बताना है इनकी आइनाजेशन energy को तो first question है हमारा by looking at following electronic configuration of elements can you predict which element has the lowest first ionization energy अभी हमने पढ़ा first, second और third ionization energy को तो आप इन में से बता सकते हैं कि किसकी सबसे कम first ionization energy है first ionization energy की बात हो रही है तो आपको सिर्फ electronic configuration को देखके बताना तो यह बहुत easy रहेगा आपके लिए और अगर हम second question की बात करें तो यहाँ पर बता गया है आइनाजेशन energy when supplied to an atom results in an तो आइनाजेशन energy क्या करती है जब इसको हम एक atom पे supply करते हैं तो यह क्या हमें अनाइन और एक proton प्रोटोन प्रवाइड करती है यह क्या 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 टाइन और electron या फिर अनाइन और electron प्रवाइड करती है तो यह आपको answer करना है और comment box में आपको बताना है इसका answer question number one or two का जिसका सही रहेगा वो हम अपनी next video में discuss करेंगे ओके तो I hope आपको चैसे समझने I hope what is ionization energy इसकी exception रह गई है ग्रूप के accordingly वो हम अपनी next video में discuss करेंगे till then guys take care good bye